वेलकम कीजेगा एक चीज चलते चलते ठक जाती है लेकिन अगर उसकी गर्दन काड़ दे तो वो दुबारा चलने लगती है पैंसिल दुनिया का वो कौन सा बादशा है जिसका कोई महल नहीं है शेर जंगल का बादशा आपके पास तीन सेव है दो वालदा और दो बेटियों में कैसे तक्सीम करेंगे जबके हर किसी को पूरा सेव देना है एक नानी है एक मा है और एक बेटी नानी मा की मा है और मा नानी की बेटी है इस तरह यहाँ दो माए है और दो बेटिया तो आप हर किसी को एक एक सेव दे देंगे वो कौन सी जगह है जहां जाते तो दस लोग है लेकिन वापिस नो लोग आते है कबरिस्तान उस चीज़ का नाम बताएं जो जिन्दा हो तो दफना देते हैं और मार जाए तो निकाल लेते हैं पोदा, द्रख्त पाकिस्तान के किस शहर को लिखते वकट 15 नुक्ते लगाने पड़ते हैं? पाक पतन शरीफ इनसान के जिसम का वो कौन सा हिस्सा है जो पैदाईश से मोद तक एक ही साइज करहते हैं? आँखें वो क्या चीज है जो हमेशा नीचे आती है कभी उपर नहीं जाती? बारिश उस चीज का नाम बताएं जो गरम करने पर जम जाती है अंडा जब हम अंडे को बॉइल करते हैं तो वो जम जाते हैं ना? दुनिया में सबसे ज्यादा इस्तमाल होने वाली चीज कौन सी है? पैसा वो कौन सा परिंदा है जो बच्चों को दूद पिलाते हैं? चमगादड इनसान मार्च में फरवरी से ज्यादा खाना क्यूं खाते हैं? यूँके फरवरी में 28 दिन होते हैं और मार्च में 31 दिन होते हैं वो कौन सी जगह है जहां मोद जिन्दगी से पहले आती है? इंग्लिश डिक्षनरी में डैथ लाइफ सबस रंग का पथर नीले समंदर में फैंकें तो क्या होगा? सिंपल गीला होगा और डूब जाएगा वो कौन सा जानवर है जो लोहे की कीले हज़म कर सकते हैं? क्रोकोडाइल मगर मच उस चीज का नाम बताएं जो दोने से गंदी हो जाती है पानी वो कौन सी जगह है जहां अमीर और गरीब दोनों को टूरा लेकर खड़े होते हैं? गोल गपे वाली तोकान वो कौन सी चीज है जिसमें पाकिस्तान अमरीका से बहुत आगे है? वकत पाकिस्तान अमरीका से दास घंटे आगे है वो कौन सा परिंदा है जो उल्टी तरफ भी उड़ सकते हैं? यो मिंग बार्ड आगे हैं?